दोस्तों अगर आप V-Rise में लोन के लिए देख रहे हैं तो आपको यह जानना बहुत जरूरी है कि लोन कैसे अप्लाई होता है, क्या डॉक्मेंटेशन लगता है और उसका रेट ओफ इंट्रेस्स क्या होता है तो फ्रेंट्स सबसे पहले मैं बताऊंगा कि उसका requirement क्या है V-Rise में लोन लेने के लिए तो यहाँ पर मैं बता दो फ्रेंट्स की V-Rise में लोन अप्लाई करने के लिए minimum जो salary है आपकी वो 12,000 रुपे नेट होनी चाहिए और आपकी company जो है फ्रेंट्स वो private limited होनी चाहिए इसके अलावा अगर आप फ्रेंट्स अगर आपकी company private limited नहीं है तो आपका PF deduction होना बहुत ज़रूरी अगर PF deduction नहीं है तो आप personal loan के लिए V-Rise से apply नहीं कर सकते हैं और यहां पर मैं बता दूँ फ्रेंट्स के लिए आपको एक mail डालना पड़ता है वह सारा कुछ मैं बताऊंगा अगर इनके साब को future में फ्रेंट्स करना होगा तो अब बात कहां कर लेते हैं rate of interest के rate of interest जो है फ्रेंट्स वो up to 32% तक का है यह डिपेंड करता है customer के profile पे और उसके रिपेमेंट हिस्ट्री पे अगर आप कोई भी लोन अपने प्रिवेस्ट्री लिया है तो I hope कापी वीडियो काफी पसंद आयोगी thank you so much